आज मैं आपके सामने एक ऐसी मिठाई की recipe लेके आई हूँ जिसको बनाना बहुत ही आसान है। ये बाज़ार की महंगी मिठाइयों से बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है और हमें ज़्यादा किसी तामझाम की ज़रूरत नहीं है और ना ही इसमें हमें चाशनी वगैरह बनाने का कोई झंझट है। इस मिठाई को बनाने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा ध्यान से देखना है। तो नमस्कार, मैं kokovedi आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अब इस मिठाई को बनाने के लिए हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें हमने वन थर्ड कप चीनी और वन फोर्थ कप हमने काजू डाले हैं। काजू ऑप्शनल है, अगर आप इसको नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालें। अब इसमें हमने चार हरी इलायची डाली है। इलायची को हम छील कर डालेंगे और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। काजू आप जो टुकड़े वाले टूटे काजू होते हैं उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसका एक पाउडर तैयार करना है। ये पाउडर बारीक पीस लिया है, ये देखिए। अब हम इसको एक छन्नी से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी चीनी के टुकड़े या इलायची के टुकड़े रह गए हों वो सब निकल जाएं। हमें इसका एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार करना है, इसलिए हम इसको छान रहे हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। ये देखिए, हमने छान लिया है पाउडर को। अब हम इसको साइड में रख देते हैं। ये हमने छः स्लाइस bread के लिए हैं जिसके हम किनारे काट लेंगे। अगर हम इसके किनारे नहीं भी काटते हैं तो हमारी मिठाई में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन थोड़ा सा कलर ख़राब हो जाता है, तो इसलिए हम इसके किनारे काट लेते हैं। और इसको हम फेंकेंगे भी नहीं, हम इसको रख लेंगे और इसके bread क्रम बनाकर हम किसी भी टिक्की वगैरह या पकौड़े वगैरह में इसका यूज़ कर सकते हैं। या फिर हम सिर्फ ब्राउन कलर की अगर कोई मिठाई बनाते हैं तो उसमें भी हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। स्वाद में ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगते हैं। ये हमने सारे bread bread के स्लाइस काट लिए हैं और ये अब हम इसके जो किनारे की कतरन है इसको हटा के रख देते हैं। ये थोड़ा सा सूख जाएंगे, फिर इसको हम मिक्सी के जार में चलाकर इसका bread क्रम बना लेंगे। और ये हमने वही वाला जार लिया है, उसमें हम ये bread के छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल देंगे और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। इसका भी हमें एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार करना है। इसको भी हम पीस लेते हैं। ये देखिए, हमने अपने bread को भी पीस लिया है। ये देखिए, ये इस तरह का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब जो हमने चीनी और काजू वाला पाउडर बनाया था उसी में अब हम ये bread भी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमें हल्के हाथों से मिक्स करना है क्योंकि bread में मॉइस्चर है, अगर हम दबा के मिलाएंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। अब हमने इसमें एक cup milk powder डाला है। अब इन सारी चीज़ों को अभी हमें हल्के हाथों से मिक्स करना है। इस मिठाई में हलवाई वाला स्वाद लाने के लिए हमने ये चार पांच बूंद केवड़ा जल के यूज़ किया है। हलवाई लोग सारी मिठाइयों में लगभग केवड़ा या गुलाब जल का ही यूज़ करते हैं, इसी से उनकी मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। अब इसमें हम दो चम्मच ताज़ी मलाई डालेंगे। मलाई आपको बिल्कुल ताज़ी लेना है, बहुत ज़्यादा कई दिन की रखी हुई बासी मलाई का प्रयोग नहीं करना है। ये हम दो चम्मच भर के इसमें मलाई डालेंगे और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स करते हुए एक डो तैयार कर लेंगे। इस मिठाई को हम दो लेयर में कैसे सेट करेंगे, इसके लिए आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहिए, इसके बिल्कुल नहीं करेंगे। ये हमारा डो बनकर तैयार हो गया। अब हम इसको दो भाग में बांट लेंगे क्योंकि हम मिठाई में दो कलर देने वाले हैं, इसलिए हमने इसके दो बराबर भाग कर लिए हैं। अब एक भाग को हम इस प्याले में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसमें हम केसरिया कलर डालेंगे, इसमें आधा छोटी चम्मच कलर डालेंगे। आपके पास पाउडर वाला कलर हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। आपके पास अगर कोई और कलर हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप केसरिया कलर का ही यूज़ करें। जो भी कलर आपके पास अवेलेबल है आप उससे मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब ये दूसरा वाला बाउल हमने लिया है, इसमें हम ग्रीन कलर डालेंगे। ग्रीन कलर हम पाउडर वाला प्रयोग कर रहे हैं। इसको भी हमने आधा छोटी चम्मच डाला है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने अपने चैनल में बहुत सारी मिठाइयों की रेसिपीज़ अपलोड की हुई हैं। इस raksha bandhan आप उनको भी देखकर बना सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब एक मैंने बर्तन लिया है, आप कोई भी बॉक्स या केक टिन या ट्रे कुछ भी हो उसको घी से ग्रीस कर लें और बटर पेपर लगा लें। फिर उसमें ये एक पार्ट रख के प्लेन कर लें। अब ये दूसरा वाला भी उसके ऊपर हम रख कर इसको बराबर से फैला देंगे। इसको हमने थोड़ा सा हाथ से बराबर कर लिया है ताकि हमारी लेयर बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो। और इसको अब हम हाथ से थोड़ा सा दबाते हुए सेट कर लेंगे। फिर स्पैचुला से इसको हम बिल्कुल चिकना कर देंगे। अब 10 मिनट के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। ये फ्रिज में रखने के बाद हमने इसको निकाल लिया है। ये प्लास्टिक का टिन है तो ये कितने आराम से निकल गया है। बटर पेपर को हटा देते हैं। ये देखिए हमारी barfi कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। इसकी लेयर भी आप देख सकते हैं। अब इसमें हमने ये चांदी का वर्क लगा दिया है। डेकोरेशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और इसके ऊपर से हमने कुछ बारीक कटे हुए पिस्ता भी डाल दिए हैं। इनको थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं। इसके बाद इसके पीस कट कर लेंगे। आप मिठाई के पीस अपने पसंद के काट लें। आपको जिस तरह के, जिस आकार के पसंद हो उस तरह से आप काट सकते हैं। मिठाई को कट करने से ही पता चल रहा है कि मिठाई कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है और स्वाद में तो इतनी लाजवाब है कि कोई बता ही नहीं सकता कि ये bread से बनकर तैयार हुई है या फिर आप इसको बाज़ार से ख़रीद कर लेके आए हो। हमारी ये सारी मिठाई बन कट के तैयार हो गई है। ये देखिए चारों तरफ से इसमें बराबर से कलर आया है, दोनों लेयर बराबर हैं। अब इसको हम तोड़ के दिखा दिखा देते हैं। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर है इसका, ये बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। आज हम इस मिठाई को तिकोने शेप में कट करेंगे। ये देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। अगर आपको हमारी ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।